नमस्ते मेरे दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक प्राइवेट कंपनी के अंदर INTERNSHIP निकल के आई के आया हूँ। प्राइवेट कंपनी को मैंने इस कंपनी को इसलिए कंसिडर किया है क्योंकि ये कंपनी काफ़ी अच्छी है और अलग-अलग कंट्रीज़ में भी है। तो अगर आप यहाँ पे जाके INTERNSHIP करते हैं और बहुत चीज़ें, यकीन जानिए आप बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, फिर हो सकता है ये कंपनी आपको वहीं पे परमानेंट जॉब पे रख ले, या फिर इस एक्सपीरियंस के बेस पे फॉर श्योर है आपको दूसरी कंपनी एक परमानेंट एम्प्लॉय के तौर पे रख ले। करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम मैं लेके आया हूँ। ये कंपनी का नाम है, आप जैसे मेरे पीछे देख रहे होंगे, इस कंपनी का नाम है Ernst and Young. तो इसी में ही आपको आना है, जिसे शॉर्ट फॉर्म में EY बोलते हैं। तो EY के जैसे आप यहाँ पे आपको गूगल पे जाके कुछ टाइप नहीं, EY India टाइप करना है। जैसे आप EY India टाइप करेंगे कुछ ऐसा आएगा। तो आपको मेन पे नहीं, आपको जॉब सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही आप जॉब, अ, सर्च पे क्लिक करेंगे ना, कुछ आपके सामने कुछ ऐसा दिख जाएगा। हालांकि मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, बट फिर भी आप एक बार देख लीजिए ताकि ये पता चल जाए ये जो मैं INTERNSHIP बता रहा हूँ ये ओरिजिनल है, कोई फेक नहीं है। ठीक है, तो आप इस पेज पे आ जाएंगे जॉब सर्च में। जैसे जॉब सर्च में पेज पे आना है ना, आपको इस पे आना है student and entry level candidate. ये स्टूडेंट के लिए जॉब होगी और जो शुरुआत में पहली बार कर रहे हैं जॉब उनके लिए। और कुछ आपको ऐसी इमेज भी दिख जाएगी, दो कन्याएं और एक ये हमारे दोस्त पुरुष होंगे। तो बस ऐसे ही होगा। तो आपको बस इधर आना और फाइंड जॉब पे क्लिक करना है। जैसे आप ये फाइंड जॉब पे क्लिक करेंगे ना, आपका ऐसा खुल जाएगा। जैसे ही आपका खुल जाएगा तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ये सारी जितनी चीजें हैं, जो जो रिक्रूटमेंट्स निकली हुई हैं, वो सब आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। तो हमें चलना है, यहाँ पे लास्ट में चलना है। मैं आपको बताता हूँ वो जो इंटर्न, क्योंकि ये INTERNSHIP है तो हमें INTERNSHIP वाली चीजें देखनी होंगी। तो मैं INTERNSHIP वाली चीजें आपके लेके चलता हूँ। देखिए आप, हम लोग यहाँ पे आ जाएंगे, ये यहाँ पे आ गया है। देखिए यहाँ पे इंटर्न जीडीएस ओपीएस एनेबलमेंट, ठीक है, तो इस पे हमें आ जाना है। देखिए ये एकदम न्यू है, न्यू वैकेंसी निकली हुई है, इंटर्न जीडीएस के अंदर है ये। तो आपको करना कुछ नहीं है, इंटर्न जीडीएस ओपीएस पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पे अप्लाई का भी लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, सारी डिटेल जरा एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए इन्होंने क्या कहा हुआ है यहाँ पे। सबसे पहले ये कहा हुआ है कि ये बहुत अच्छा कैरियर, अगर आप इनके साथ आते हैं तो बहुत अच्छा आपका कैरियर बन जाएगा। इन्होंने हालांकि अपने बारे में बताया हुआ है कि ये सारी चीजें क्या है। ठीक है, अब जॉब की समरी क्या होगी, देखिए इन्होंने बोला है कि 40,000 हेड, हेड काउंट है, मीन्स 40,000 पीपल यहाँ पे काम कर रहे होंगे। ठीक है, जीडीएस ऑपरेशन में काम करना है, ग्लोबल डिलीवरी सिस्टम इसका आ, फुल फॉर्म होता है। तो बस इसी के अंदर आपको, अ, काम करना है और ये सारी चीजें उन्होंने बताई हुई है कि क्या है और कैसे है। ठीक है, सब, सबसे इम्पो-, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे आप देख लीजिए, पर्पज ऑफ द जॉब।
पर्पस ऑफ द जॉब का क्या मतलब होता है कि आपको वहाँ पे करना क्या है, आपकी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होगी। यहाँ पे आपको अपनी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज दे, दे, दे रखा उन्होंने कि आपको करना क्या है, किस तरीके से काम करना है, क्या क्या वहाँ पे जरूरत होती है, ये सारी चीजें दे रखी हैं, आप वहाँ पे एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज अब ये है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी। देखिए जो भी चीज मैं नहीं बता रहा हूँ वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसीलिए मैंने आपको नहीं बताया, ठीक है, आपको परेशान नहीं होना सर। देखिए यहाँ पे एक चीज उन्होंने बताया हुआ है कि परसुइंग मास्टर डिग्री, ये आप ना परस्यू करते हुए होना चाहिए, मतलब कंप्लीट नहीं, आप कर रहे होना चाहिए। क्या आप परस्यू करते हुए होना चाहिए, मास्टर डिग्री होना चाहिए, या मास्टर डिग्री हो, या कोई बैचलर हो, या अंडर ग्रेजुएट की डिग्री हो आपके पास कोई, या फिर इन एनी फील्ड, मतलब आपको कोई भी ग्रेजुएशन करते हुए होना चाहिए किसी भी फील्ड के अंदर। किसी भी फील्ड के अंदर अगर आप कोई भी ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, चाहे आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो, किसी भी फील्ड के अंदर, ठीक है। यहाँ पे अच्छे से लिखा हुआ है एनी फील्ड, ठीक है। और आपका एटीट्यूड क्या होना चाहिए, लर्न एंड ग्रो वाला एटीट्यूड होना चाहिए। ये इसके लिए क्वालिफिकेशन दे रखी है, ये इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन दे रखी है कि आपको किसी ना किसी फील्ड में ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन करते हुए होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये इनकी मिनिमम, आप, आप में से ज्यादातर लोग पक्का कोई ना कोई ग्रेजुएशन कर रहा होगा, कोई पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा होगा, किसी में ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। अगर हम आगे चलते हैं तो इन्होंने देखो ये अपने बारे में बेसिकली यहाँ पे थोड़ा सा बताया हुआ है कि ये काम क्या करते हैं। देखिए building a better working world, इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ ये किस चीज में काम करते हैं। ये लोग working across the assurance, consulting, law, strategy, tax and transaction में ये कंपनी काम करती है, ठीक है ना। ये उन्हीं के, उन्हीं लोगों ने अपने बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रखी है, ठीक है। तो आपका मोरल ऑफ द स्टोरी जानने का सिर्फ एक ही काम था कि कंपनी किस में काम करती है, किन फील्ड्स में, और आपकी क्वालिफिकेशन क्या। क्वालिफिकेशन सिंपल से सिर्फ एक है कि आपको कोई ना कोई ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन करते हुए होना चाहिए, दैट इज ऑल, और आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं जरा हम लोग अप्लाई कैसे करेंगे। तो जैसे ही आप अप्लाई पे जाएंगे ना, जैसे ही आप अप्लाई पे जाएंगे तो आपका कुछ ऐसा पेज खुल जाएगा। जैसे आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे कुछ ऐसा पेज खुलेगा। इस अप्लाई, इस पे क्लिक करने के बाद आपको अपना ऐसा पेज खुलेगा, उस पे फर्स्ट नाम, अपना लास्ट नाम, अपनी ईमेल आईडी, अपना पासवर्ड, अपना कंफर्म पासवर्ड। ये पहली बार आप अपना पासवर्ड बनाएंगे और यहाँ पे जब आएंगे ना तो इसके ऊपर ऐसे आपको क्लिक करना है। क्लिक करके ये सारी डिटेल्स पढ़ लेनी है। ये कंपनी की तरफ से टर्म एंड कंडीशंस है, ये देनी है और आपको ये पढ़ लेनी है। जैसे ही आप पढ़ लेंगे उसके बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देंगे और लास्ट वाले में भी ऐसे क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक कर देंगे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे ना, ये आपको एक ईमेल भेजेगा, तो आपको अपनी ईमेल आईडी पे जाना है। जो आपने ईमेल आईडी यहाँ पे डाली होगी ना, उस ईमेल आईडी पे आपको जाना है। वहां पे कंफर्मेशन के लिए बोलेगा क्लिक here to confirm, तो उस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पे क्लिक करेंगे तब आपके पास में एक नया पेज खुल जाएगा। एक नया पेज खुलेगा जिसको पूरी तरीके से भरना होगा। पेज थोड़ा लंबी सा होगा, धैर्यपूर्वक भरिएगा। मैं भी आपको एक भर के दिखाता हूं, देखिए कैसे। जैसे ही आप ईमेल आईडी पे जो आपको लिंक जाएगा उस पर कंफर्म करने के लिए क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपको ये पेज खुल जाएगा जो आपके सामने आ रहा है। देख रहे हैं आप लोग, जैसे आप इसके सामने आप आ जाएंगे, अब इस पूरे फॉर्म को आपको तसल्ली पूर्वक भरना होगा। जब आप तसल्ली पूर्वक भरेंगे उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे। कैसे भरना है मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। सबसे पहले आप अपना नाम भरेंगे, फिर अपना वही फर्स्ट नेम या फिर जो आपका लीगल नेम हो जाएगा वही आप भरेंगे। उसके बाद अपना लास्ट का नेम भरना है। तो अगर जैसे किसी का नाम आशीष कुमार है तो पहला नेम होगा आशीष, लीगल नेम आशीष और लास्ट का नाम कुमार होगा। उसके बाद आपको अपनी यहाँ पे देखिए ईमेल आईडी भरनी होगी। तो जैसे आप यहाँ पे मैंने एक ईमेल आईडी अपनी भरी हुई है तो आप दूसरी ईमेल आईडी भर लेंगे जो आपकी ईमेल आईडी होगी। यहाँ पे होगा फिर आपका फ़ोन नंबर, ठीक है। देखिए जरा मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, फिर यहाँ पे आएगा आपका फ़ोन नंबर। तो फ़ोन नंबर देखिए अभी यूनाइटेड स्टेट का दिखा रहा है, आपको इंडिया का भरना होगा। तो आपको ऐसे इसमें से ही जाके आपको एक सेलेक्ट कर लेंगे कि जो इंडियन फ़ोन इंडियन फ्लैग के साथ दिख रहा होगा। तो देखिए भारत दिख गया, तो यहाँ पे ऐसे भर देना है और फिर आपको अपना मोबाइल नंबर भर देना है, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पे आना है, आपको यहाँ पे भरना है अपना, देखो यहाँ पे अपना भरना है यूनिवर्सिटी और स्कूल। तो इसमें से आपको सिलेक्ट करना है कि आपका हाई स्कूल है कि या आपने कहाँ से किया हुआ। इसमें देखिए बहुत सारे दे रखे हैं, तो आप यहाँ पे ऐसे डाल के भी सर्च कर सकते हैं, या फिर आप देखिएगा इसमें से सिलेक्ट करना होगा कि आपको स्कूल, करंट स्कूल कौन सा है या फिर आपकी यूनिवर्सिटी कौन सी रही है, ठीक है। इसमें बहुत सारे दे रखे हैं पूरे वर्ल्ड के, आई होप। तो उसमें से जो भी आपको भरना होगा आप जिसमें भी देखेंगे आप उसमें भर पाएंगे, ठीक है। फिर आपको अपनी प्राइमरी डिग्री भरनी होगी कि आपने क्या कर रखा है, बेसिकली एल एल एम कर रखा, master degree, M B A, P H D क्या कर रखा है, associate, foundation degree, high school qualification है, क्या कर रखा है, इन्हीं में से आपको अपनी डिग्री भर देनी होगी, ठीक है। जैसे आप इस डिग्री को भर पाएंगे, फिर डिग्री सब्जेक्ट्स की आप में क्या डिग्री के सब्जेक्ट कौन कौन से थे, तो इसमें से देख लीजिएगा। अकाउंटेंट जो मेन सब्जेक्ट होगा वो आप भर देंगे इसमें, तो इसमें से ऑप्शन दे आ रखे हैं ढेर सारा, तो आप इसी में से भरते चले जाएंगे डिग्री सब्जेक्ट में। अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये सेकेंडरी डिग्री है, सेकेंडरी डिग्री अगर भरना है तो भरिएगा, ये कंपलसरी नहीं है भरना, तो अगर भरना है तो भर सकते, नहीं भरना है तो नहीं। सेकेंडरी डिग्री के सब्जेक्ट भी भरना भरिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। मंथ ऑफ अ ग्रेजुएशन, आपने कौन से मंथ में ग्रेजुएशन करी थी वो आपको यहाँ पे भर देना, फरवरी, जनवरी, मार्च, अप्रैल में, ठीक है। ईयर ऑफ अ ग्रेजुएशन, कौन से ईयर में आपने ग्रेजुएशन करी है वो आपको भर देना है जब खत्म हुई होगी आपकी ग्रेजुएशन, ठीक है। अब अगर जो कर रहे होंगे तो रिसेंट का ही डाल देंगे। अवेलेबिलिटी ऑफ अ स्टार्ट, आप कब स्टार्ट कर सकते हैं अपने INTERNSHIP को, वो भर देना है, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। और उसके बाद में अगर आपको लगता है कि आपका एग्रीगेट कितने परसेंटेज आए हैं तो आप अपने परसेंटेज मार्क्स भी यहाँ पे भर सकते हैं, ठीक है ना। अब बस अब आपको देना है फर्स्ट प्रेफरेंस। कहता है please indicate area within EY that you are most आप आप ना कौन से एरिया में INTERNSHIP के लिए करना चाहते हैं, तो देखिए यहाँ पे ढेर सारा दे रखा है, तो आप इनमें से एक सेलेक्ट करके भर देंगे कि आप कौन से एरिया में INTERNSHIP को करना चाहते हैं। फिर आप अपनी सेकंड प्रेफरेंस भी भर देंगे तो ये हो जाएगा। ये बहुत अच्छी बात है कि किसमें आप करना चाहते हैं, उन्होंने ऑप्शंस दे रखे हैं। अगला हो जाएगा ऑफिस लोकेशन। आप अपनी ऑफिस की लोकेशन कहाँ पे चाहते हैं, तो जहाँ पे भी चाहते होंगे ये ऑफिस लोकेशन आप भर देंगे यहाँ पे, ठीक है। जैसे आप ऑफिस लोकेशन भर देंगे फिर आपको ऑफिस लोकेशन एडिशनल प्रेफरेंस देनी होगी कि ऑफिस लोकेशन में देखिए पहली प्रेफरेंस, सेकंड प्रेफरेंस और एडिशनल प्रेफरेंस, तीनों प्रेफरेंस को आपको भर देना है आराम से, ठीक है, ताकि अगर पहली मिलेगी तो ठीक है, अदरवाइज दूसरी, अदरवाइज तीसरी मिल जाएगी, ठीक है। अगला है can you work in a listed job location without, uh, without work permit sponsorship, तो आपको इसमें भर देना, यस या नो में इसको भरना है, तो आप जैसे भी होगा, आप जो भी अगर आपको स-, सही लगता होगा आप उसमें भर दीजिएगा, अपना आधार नंबर दे दीजिएगा, ये सब आपको भर देना है, ठीक है। और अगर कोई भी जो लोग डिसेबिलिटीज़ वाले स्टूडेंट होंगे उन लोगों के लिए ये लोग अकोमोडेशन प्रोवाइड करवाते हैं, तो जिनके पास डिसेबिलिटीज़ है वही इसको भरेंगे, अदर ये वाला और ये वाला, अदरवाइज जो नॉर्मल होंगे उनके लिए कुछ भरने की आवश्यकता नहीं है। How did you hear about this opportunity, आपको कैसे पता चला इस अपॉर्चुनिटी के बारे में, आप यहाँ पे प्लीज़ आसानी से तसल्लीपूर्वक भरिएगा जहाँ से भी आपको पता चला है, ठीक है ना। तो अगला हाउ डिड यू, नेक्स्ट ये हो गया है, uh, have you ever, uh, been subjected to, मान लीजिए आपके ऊपर कोई केस हुआ हो, कभी इन्वेस्टिगेशन हुई हो आपके लेके, लॉ को लेके, आप कोर्ट में गए हो इस सबको लेके, तो यस भरिएगा, अदरवाइज अगर आप ऐसे हैं तो आप नो भरिएगा, ठीक है। Are you willing to work with, क्या आप शिफ्ट में काम करना चाहते हैं, तो आपको यस और नो में से भर देना है, ठीक है। अगला है व्हाट योर, योर जेंडर, आप मेल फीमेल हैं क्या है ये भरेंगे। फिर अगर आपके पास कोई डिसेबिलिटी है तो भरेंगे। Have you suffer from any major, आप, आपको क्या कभी एक्सीडेंट हुआ है या कोई सर्जरी हुई है या कोई इलनेस है, तब आप उसके बारे में भरेंगे। तो यहाँ, यहाँ तक हो गया था, ठीक है। अब उसके बाद है country region of our residence, obvious सी बात है इसमें आप देख लीजिएगा इंडिया ही आपको भरना होगा। और में आपको आना है अपना रिज्यूमे, रिज्यूमे मतलब अपना बायोडाटा अच्छा सा बना के भर देना, यहाँ पे अपलोड कर देना सेलेक्ट फाइल में और पीडीएफ फाइल में अपलोड कीजिएगा। अगला है आपका सेलेक्ट फाइल, अगर आपके पास कोई और, अ, सीवी के अलावा कोई और अच्छा सा डॉक्यूमेंट हो, जैसे आपने कहीं पे कुछ अच्छा किया हो तो आपको सर्टिफिकेट मिला हो और कुछ चीज़ें होंगी, तो आपको यहाँ पे फाइल में अपलोड कर देना है। जैसे अपलोड करने के बाद अब आपको आगे कंटिन्यू पे बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वहाँ पे एक नया पेज अलग से खुल जाएगा। तो उस जब वो अलग से पेज खुल जाएगा तब आपको वहां पे भी भरना होएगा। पूरा फॉर्म को कंप्लीट कीजिए तसल्लीपूर्वक। अगर आपको समझ में नहीं आता फिर भी आप मेरे से पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, मैं सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं पे प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो ये बहुत बेहतरीन है कि अगर हो सकता है आप वहाँ पे एक्सपीरियंस को गेन करें तो आपको आगे आने वाले टाइम में प्रॉफिट होगा। फिर मिलते हैं किसी और INTERNSHIP में। अगर आपको कुछ भी चीज़ें पूछनी है, करनी है तो आप बतानी है तो आप मुझे बताइएगा, मैं आपको यहीं से कमेंट करके बता दूंगा।